बिस्मिल्ला रह्माल रहीम, अस्राम लेकुम स्टुटेंट, तोड़े विल डिस्कॉस अबाउट चेप्टर नमबर टेन, एंड न्यू टॉपिक इस ऑप्टिकल फाइपर, वट इस ऑप्टिकल फाइपर, तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कॉस करेंगे ऑप्टिकल फ किसह नए किया चैएन को मुद्त लकर सकतें आज, उसके आप्तिकल फाइपरो होता क्या है, यह एक प्रॉससफ है, वो धेताता है किकती सुट अब पर्सें को कॉम्यूनिकेट करने के लिए उप्टिकल फाइपर यूज किया जाता है, अब η ऐस तक Mensh require जो हमारे पास होते हैं वो वायल्स मोचूद होते हैं इतने थीम होते हैं कि हम उनको hair like wires भी कह सकते हैं और optical fiber का इस्तमाल कहा होता है जैसे के भी बताया communicate करने के लिए एक जगा से दूस्री जगा communication के लिए through a signals के जरीए और वो signals क्या होते हैं like light signals उसके जरीए कम्यूनिकेट करने के लिए optical fiber यूज किया जाता है optical fiber के बनने से पहले किस तरह हमारे पास communication की जाती थी तो उसके बारे में हम लोग क्या करेंगे पहले history के बारे में discuss करेंगे पहले हमारे पास जो history है वो है light communication in history कि light के जरी जो communication होती थी हिस्टरी में previous पहले जमाने में वो किस तरह होती थी 100 of years man ठीक है पुराने हमारे पास जो 100 of years है 100 साल पहले की बात है जो शक्स होते थे वो communication करते थे किस के जरीए sunlight को यूज करके इन days में days में sunlight के जरीए communication करते थे और night में fire signal के जरीए communication करते थे यह पुराने 100 years back की बात है 100 साल पुरानी बात है कि जब communication करना होता था तो sunlight के जरीए करते थे दुपहर के time days में और night में जो थे अगर हमें communicate उने करना होता था तो fire signals के जरीए वो क्या करते थे communicate करते थे sunlight के reflection के जरीए और fire signals के जरीए फिर उसके बाद जो still in navy जो थी navy जो थी 100 years पहले वो किस तरह communicate करती थी वो also light signals के जरीए communicate करती थी एक जगा से दूसरी जगा ठीके powerful light signals transmit करती थी उसके तरह यह अपने messages जो थे वो एक ship से दूसरे ship में convert करते थे मतलब यह भी light signals को यूस करते थे still navy जो होता था also 100 years पहले communication जो थे उसके दो process थे एक sunlight के जरीए through reflection and एक fire signals के जरीए at a night so for 100 of years man has communication using sunlight in days through reflection and fire signals at night still in navy, navy जो हमारे पास होती है ship वाले the light signals are used as mean of communication by using powerful blinker's light to transmit coded message to other ships during period of radio silence उसके बाद क्या होगा next 100 years back हम कहते हैं हमारे पास एक scientist आया that is grambell grambell इसने telephone जो है वो discover किया था ठीक हो गया यह पहला परसन था जिसने transmit किया voice message के जरीए एक जगा से दूसरे गा communicate करने के लिए voice message को यूज किया ठीक है अब किस तरह उसने किया light beam को यूज किया और उसके तरह उसने कहा कि हम लोग किसी भी voice message को एक जगा से दूसरे जगा transmit कर सकते हैं और उसने इसके लिए एक machine बनाई जिसको नाम दिया photo phone का ठीक है also उसने का photo phone का नाम दिया तो grambell was the first person who was able to transmit voice message through light beam from sun which was modulated and focus on a selenium detector 100 meters away from the source और इसने बहुत दूर तक हमने का रहा हो तो बेखते थे उस तरह ज़्यादा दूर तक उनका message नहीं जा सकता था यहाँ पर very 100 meters distance उसने travel किया और उसने एक machine डिजाइन की उस machine को उसने नाम दिया photo phone का तो यह तो था second process के इस तरह communication का एक और another machine बनाई एक another process हुआ जिसके जरीए communication जो थी वो possible हुई next पर मजीद उसने जो था progress जो थी light की communication वाला उसको मजीद explain किया progress in light communication के light communication में progress हुआ तरक्की हुई और another जो है हमारे पास method बना जो के light की communication के लिए use किया दा था यह idea undeveloped था many years के लिए use किया और इसमें क्या था modern technique यूज हुई light को transmit करने के लिए through the optical fiber के जरीए तो यह हमारे पास जो another communication के लिए जो device बनाया गया या जो progress यूज किया गया यो जो method यूज किया गया वो था optical fiber जैसे कि अभी मैंने कहा कि optical fiber जो होता है यह एक solid glass की हमारे पास plate होती है यह glass का एक बना होता है और यह क्या होता है एक इस पर अंदर wires होती है that is thin hair like wires होती है the optical fiber consists of flexible solid glass और transparent plastic of hair thin pipe यह हमारे पास क्या किलाता है optical fiber और यह किसलिए यह उसके जाता है communicate करने के लिए next हम लोग optical fiber को मजीद explain करेंगे और इसकी advantages के बारे में पढ़ेंगे इसकी advantages many advantages है optical fiber के तो इसकी advantage है over a radio wave carries यह करता है कितनी advantages है जैसे के यहाँ पर module so it has much wider band with capability इसकी capability बहुत जादा होती है it is free from electromagnetic interference यह electromagnetic interference से बहुत जादा free होता है मतब इसमें कोई electromagnetic का interference बदाखलत नहीं होती it is used to transmit light around corners and into unapproachable places मतब यह every corners चोटे से चोटे corners पर पी और जहाँ पर रसाही नहीं हो सकती approachable नहीं है approach नहीं हो सकती वहाँ तक भी यह light को transmit करता है the fiber optic system has much thinner and light weight cables यह जो fiber optical होता है यह बहुत ही जादा कम बेट वाला होता है और thin much thin होता है जिसकी विज़ा से इसकी जरीए हम लोग easily जादा से जादा जादा distance पर communicate कर सकते है an optical fiber with its protective case may be typically 6.0 mm in diameter इसकी जो प्रप्रेटिव मीटर होती है distance 6.0 mm diameter होता है इसका in contrast to thin अगर thin की बात की जाए copper cable अगर हमें copper cable यूज़ करते है उसकी जो diameter होता है 7.62 cm diameter और यह use किया जाता है transmit करने के रहे same amount of signals को तो यह थे हमारे पास advantage of fiber optics next हम मजीभ इसे explain करेंगे इसकी uses of optical fibers को करेंगे कि इसका इस्तमाल कहा कहा होता है इसका इस्तमाल diagnostic tools के लिए medicines में use किया जाता है ठीक है जैसे के endoscopy के लिए their important add diagnostic tools in medicines has been provided like endoscopy it is usually use in communication such as it has the ability to transmit thousands of telephone conversations, several television program including two-way program and numerous data signal between station मतब यह बहुत जादा at a time thousands of telephone की conversation को at a time communicate कर सकता है optical fiber system also allow equipment to operate efficiency word processing image transmitting and receiving मतब यह image को भी transmit भी करता है और receive भी कर सकता है optical fiber से तो मतब communication का process बहुत strong है thousands of communication at a time करवा सकता है और images को भी एक जगा से दूसरी जगा transmit कर सकता है तो आज का मारा topic था optical fiber ठीक है optical fiber के इस्तमालात पड़े uses, advantage और optical fiber क्या होता है यह पड़ा और इसके पैले में और विश्ट्री हिस्ट्री बढ़ी किस तरह communication जो है वो प्रीनेस जबाने में हिस्ट्री में यह की जाती थी तक यू